गणपति बप्पा आने वाले हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ instant फाइव मिनट में बनने वाले modak की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस, देखने में बहुत ही टेम्पटिंग, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। एकदम सुपर सॉफ्ट, मुँह में घुल जाने वाले, बिना मावा के इसको हम बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। modak बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन, आप कढ़ाई भी ले सकते हैं, और इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून शुद्ध देसी घी, यानी कि छोटी चम्मच से बात करूं तो मैंने चार छोटी चम्मच के करीब घी लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध, और दूध और घी को हम दोनों को अच्छे से करेंगे मिक्स और इनको गर्म होने तक अच्छे से पकाएंगे, यानी कि दूध में हम अच्छे से उबाल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ गई है। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कप milk powder. आप किसी भी अच्छे ब्रांड का milk powder यूज़ कर सकती हैं। तो मैं यहाँ पर जो milk powder ले रही हूँ इसका लिंक भी मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और बता देती हूँ जिससे चाय बनती है मैं वो वाला milk powder ले रही हूँ। और गैस को करेंगे बिल्कुल लो। जब आप milk powder डालें गैस को बिल्कुल लो कर दीजिएगा और थोड़ा थोड़ा हम milk powder डालते जाएंगे और इसको स्पैचुला से या विस्कर की हेल्प से मिक्स करते जाएंगे। तो ये गलती बिल्कुल मत करना कि इकट्ठा डाल दें और गैस को फ्लेम भी तेज नहीं करनी है आपको। तो लीजिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी आपको हल्की हल्की सी गांठें दिख रही होंगी, लेकिन कोई टेंशन की बात नहीं है, वो सारी गांठें ख़त्म हो जाएंगी। और जब आपको लगने लगे कि बहुत अच्छे से milk powder जो है दूध में मिक्स हो गया है, तब आप डाल दीजिए इसमें चीनी। तो यहाँ पर मैं साबुत चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप यहाँ पर शुगर पाउडर यानी कि चीनी के पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और चीनी को भी हम मिक्स कर देते हैं। जैसे चीनी मिक्स होगी तो ये थोड़ा सा और भी ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा और पतला हो गया है। अब यहाँ पर हम बहुत बढ़िया कलर देने के लिए यहाँ पर मैंने लिए थे दस बारह केसर के धागे, जिनको दूध में भिगो लिया था। साथ में ही मैंने इसमें दो बूंद येलो फूड कलर भी ऐड किया है। आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप फूड कलर स्किप कर दीजिएगा, केवल केसर का कलर रहने दीजिएगा, वो भी बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट तक लगातार पकाना है। जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे इसमें थिकनेस आना शुरू हो जाएगी। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर इलायची का पाउडर और डाल देती हूँ, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा आ जाएगा। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम बढ़िया से पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मुझे लगभग दो मिनट हुए हैं और ये काफ़ी थिक हो गया है, लेकिन अभी हमें इसको थोड़ा सा और पकाना होगा। और थोड़ी ही देर में आप देखिए किस तरह से ये बिल्कुल मावा के फॉर्म में आ गया है और इसने पैन छोड़ दिया है बिल्कुल, यानी कि बिल्कुल भी कढ़ाई में या पैन में चिपकेगा नहीं, सिमट करके एक जगह आ गया है। बस इससे ज़्यादा आपको नहीं पकाना है वरना ये सख्त हो जाएगा। अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसको हम ठंडा होने देंगे।
जब तक मिश्रण ठंडा हो रहा है, जब तक हम इसकी फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो फिलिंग बनाना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो बना सकते हैं वरना इसको स्किप कर सकते हैं। तो फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो छोटी चम्मच deccicated coconut यानी कि नारियल का बुरादा, और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे milk powder, क्योंकि हम जो इसकी फिलिंग बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनाने वाले हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर एक चम्मच milk powder डाल रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ में हम डालेंगे कुछ dry fruits. Dry fruits में मैं डाल रही हूँ पिस्ता बारीक कटा हुआ, या मैंने यहाँ पर ग्रेट कर लिया है कद्दूकस से। और साथ में हम यहाँ पर लेंगे काजू ग्रेट किया हुआ, और थोड़ी सी यहाँ पर हम डालेंगे किशमिश। किशमिश को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, क्योंकि थोड़ा सा इसका साइज़ बड़ा होता है ना, इसलिए। और इसमें हम बाइंडिंग देने के लिए एक या दो छोटी चम्मच के करीब डालेंगे दूध। दूध बिल्कुल ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। तो इससे क्या होगा कि ये जो मिश्रण है इसमें अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर टोटल दो छोटी चम्मच के करीब दूध डाल दिया है। तो चलिए इसको हम हाथों की हेल्प से मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से हम एक सा कर लेते हैं। तो लीजिए, इसको हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा मिश्रण लेना है हाथों में इस तरह से, और बस इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बना करके तैयार कर लेनी है इस तरह से। ये देखिए, बस इतनी इतनी सी आप जितनी भी गोलियां बन जाए उतनी बना करके तैयार कर लीजिए। अब जो हमारा milk powder वाला मावा था या जो मिश्रण था वो बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से सेट भी हो गया है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। अब हम बनाएंगे अपने modak. तो modak बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं modak के सांचे यानी कि मोल्ड्स। तो आज आपको मैं बिना मोल्ड के भी बनाना बताऊंगी और मोल्ड से भी बताऊंगी। तो अगर आपके पास मोल्ड है तो आपको किस तरह से बनाना है, बस इस मिश्रण को लेना है और बस इसको आपको मोल्ड्स के अंदर डाल देना है और इसको फिंगर की हेल्प से चारों तरफ अच्छे से फैलाना है। फैलाने से मतलब है जहाँ मोल्ड की डिज़ाइन होती है ना उभरी हुई, बस वहाँ पर आपको इसको खूब अच्छे से दबाते हुए लगाना है। थोड़ा थोड़ा सा मिश्रण और ले लीजिए जब तक कि ये अच्छे से भर नहीं जाता। तो बीच में हमें खोखला रखना है इसको। तो हम क्या करेंगे, थंब की यानी कि अंगूठे की हेल्प से इस तरह से इसको बीच में खोखला कर देंगे, इसमें होल जैसा कर देंगे और हमने जो फिलिंग बनाई थी इसको भी हम भर देंगे। बस आप जितने अच्छे से इसको दबाते हुए भरेंगे ना, साइड में बहुत अच्छे से आपको दबाना है ताकि डिज़ाइन बहुत बढ़िया उभर के आए। और फिलिंग के ऊपर भी हम थोड़ी सा अपना जो मिश्रण है उसको भी लगा देंगे। देखिए हमने इसको कवर कर दिया है फिलिंग को और अब हम इसको खोल लेते हैं। तो ये लीजिए, कितना बढ़िया, कितना सुंदर हमारा modak बन करके तैयार हो गया है। आप इसकी शाइन देखिए, इसकी डिज़ाइन देखिए, देखने में कितना प्यारा लग रहा है, है ना, बहुत ही बढ़िया modak. तो इस तरह से आप घर पर modak बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं आपको एक modak और बना करके दिखा देती हूँ। बस थोड़ा सा लीजिए मिश्रण, इसको आप गोल करिए या लंबे शेप में करिए ताकि अच्छे से डालते बन जाए मोल्ड के अंदर। और फिंगर की हेल्प से इसको डिज़ाइन में अच्छे से आप दबा दीजिए और बीच में आपको होल करना है तो थोड़ा थोड़ा सा मिश्रण और डाल देते हैं ताकि अच्छे से फिल अप हो जाए। और इसमें हम बीच में थोड़ी सी गैपिंग रखेंगे, होल बनाएंगे इस तरह से।
और इसकी फिलिंग को डाल करके अच्छे से प्रेस कर देंगे और ऊपर से इस मिश्रण को भी इस तरह से लगा देंगे। तो लीजिए हमारा जो modak है बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए हम इसको भी खोल लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया हमारे modak बन करके तैयार हुए हैं। तो ये तो थे हमारे मोल्ड वाले modak. अब मैं आपको सिखाती हूँ बिना मोल्ड के आप modak कैसे बना सकते हैं। तो बिना मोल्ड के modak बनाने के लिए आपको लेना है मिश्रण और इसको अच्छे से हाथों से रोल करते हुए इसको गोल शेप देना है, यानी कि जैसे लड्डू बनाते हैं ना, बस बिल्कुल आपको लड्डू जैसा इसको बना लेना है। ये देखिए मैंने लड्डू जैसा बना लिया है और बीच में हम इस तरह से फिंगर को दबा करके इसमें होल करेंगे और इस होल में हम रखेंगे फिलिंग और इसको हम अच्छे से कवर कर देंगे और फिर से हम इसको लड्डू के शेप में ले आएंगे, एकदम स्मूथ कर लेंगे। तो लीजिए मैंने इसको फिर से बिल्कुल लड्डू के शेप में कर लिया है। और अब आपको क्या करना है, हाथों की सभी फिंगर की हेल्प से पांचों फिंगर को आपको लगाना है और इस तरह से ऊपर के हिस्से को उठाते जाना है और इसको गोल गोल घुमाते जाना है। तो ये देखिए हमारा modak बन करके तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसमें इस तरह से फिंगर से भी डिज़ाइन बना सकते हैं, थोड़ा सा दबा दीजिए, ये भी modak बन करके तैयार है। लेकिन आप और भी बढ़िया इसको डिज़ाइन देना चाहते हैं तो एक टूथपिक लीजिए या कोई माचिस की तीली या जो भी आपके पास हो आप वो ले लीजिए और इस तरह से इसको डिज़ाइन बना दीजिए। ये देखिए बहुत ही आसान है, बस थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपको इसको थोड़ा सा प्रेस करते जाना है। और देखिए कितनी प्यारी हमारी modak में डिज़ाइन बन करके तैयार हुई है। तो ये देखिए बिना मोल्ड के भी हमने ये modak बनाया है जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरह से आप बिना मोल्ड के भी बना सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम सारे modak बना करके तैयार कर लेते हैं।
तो लीजिए तैयार है हमारे इंस्टेंट बनने वाले modak बिना मावा के। बहुत ही झटपट हमने इसको बना करके तैयार किया है। तो इस गणपति आप भी ये modak ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, देखने में बहुत ही खूबसूरत है। तो गणपति बप्पा को ये प्रसाद चढ़ाना बिल्कुल ना भूलें, इस तरह से ज़रूर modak बनाएं, आपको बहुत अच्छी लगेगी आज की ये रेसिपी। तो चलिए फटाफट से मैं आपको इसको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए अंदर से कितने सॉफ्ट, मुँह में घुल जाने जैसे बिल्कुल modak बन करके तैयार हुए। तो इस गणपति आप modak ज़रूर बनाएं और आपके modak कैसे बने मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अपने अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।